और एक ऐसी यूनिक चीज़ के बारे में जब हम haflong पर रिसर्च कर रहे थे, हमें बताया गया कि यहाँ पे एक यूनिक Hindi भी है, haflong Hindi उसको कहते हैं। डैनियल, आप मतलब ये कलाकार डैनियल से किया गया सवाल है, राजनीति वाले डैनियल से नहीं। डैन, ये haflong Hindi क्या है और इसका, इसकी जर्नी क्या रही है?
Um, सी एग्जैक्टली कोई नहीं बता सकता कि haflong Hindi कैसे स्टार्ट हुआ, कौन सा इन्फ्लुएंस से स्टार्ट हुआ, लेकिन जितना तक uh, मुझे मालूम हुआ है, और ये जस्ट you know ये यहाँ के सीनियर लोग के साथ पूछने के बाद ही पता चला है और सबका अपना अपना आइडिया है। तो ब्रिटिश लोग जब यहाँ, by the way Haflong is the only hill station of Assam, तो haflong में जब ये रेलवे लाइन बिल्ड करने के लिए शुरू किया ब्रिटिश लोग ने, तो वो लोग बाहर से बहुत कॉन्ट्रैक्टर्स और वर्कर्स लेके आए और मेनलैंड इंडिया से भी लेके आए और अफगान, अ, अफगानिस्तान से भी बहुत लोग लेके आए, पठान लोग।
जी हाँ।
सो वो लोग का अलग-अलग कुछ Hindi उर्दू बोलने का एक लैंग्वेज था, मुझे पता नहीं तब क्या बोलते थे, लेकिन उससे इन्फ्लुएंस स्टार्ट हुआ, ये मुझे पता चला। उसके पहले तो यहाँ इतना Hindi का इन्फ्लुएंस नहीं था। आई मीन मैं 200-300 साल पहले का बात कर रहा हूँ। तो उसके बाद और haflong को एक ट्रेडिंग हब जैसा भी बन गया, मार्केट सेटअप हो गया यहाँ में, तो ऑल ओवर इंडिया से ट्रेडर्स आए, तो haflong का बातचीत स्टार्ट हुआ। लेकिन because यहाँ तो ट्राइबल्स लोग, ट्राइबल्स लोग अलग-अलग ट्राइबल्स लोग रहते हैं, सो सबका अपना अपना वो स्टाइल घुस गया। तो उसमें ये, अ, अभी इसको आप डाइल्यूटेड बोलो या डिस्टॉर्टेड बोलो, लेकिन हमें तो बहुत सुनने में अच्छा लगता है। यहाँ सब haflong Hindi में ही बात करते हैं। अभी मुझे बहुत मुश्किल हो रहा है आपके साथ शुद्ध Hindi में बात करने में।
नहीं, आप haflong Hindi में बताइए।
हाँ वो अच्छा, तो haflong Hindi तो तकलीफ है समझने को ले आदमी लोगों को, लेकिन क्या बोलेगा, आ, haflong Hindi में ऐसे बोलता कि गाड़ी में उठता तो हमको गिराई दो इधर में, तो आदमी गिराई देता।
<laughs> ठीक है।
तो आज आप लोगों यहाँ में आके बहुत अच्छा लगा हमको बात करने में। तो अच्छा से तुम लोगों बैठो और जाओ। और haflong Hindi में आप तो नहीं बोलता है, सबको तुम बोल देता है, लेकिन कोई भी खराब नहीं मिलता, क्योंकि तुम बोलने से भी कोई आ, क्या बोलेगा, दिल दर्द नहीं होता।
हम्म। ये तो हमने देखा असम में काफ़ी मेहमान नवाज लोग हैं, दिल नहीं दुखाते आपका। डैनियल, ये बात भी सही है क्या कि haflong Hindi का उत्थान इसलिए भी हुआ कि यहाँ के जो तमाम आदिवासी समूह हैं वो भी आपस में, क्योंकि उनकी अपनी अलग भाषा संस्कृति पूरी है, है ना, तो वो लोग भी आपस में बात करने के लिए haflong Hindi का ही इस्तेमाल कर लेते हैं। और इसके पॉजिटिव और नेगेटिव असर के बारे में जो आप बता रहे थे वो प्लीज़ दर्शकों को बताइए।
Um, हाँ, haflong Hindi इसलिए भी अभी बहुत यूज़ में आ गया क्योंकि जैसे कि मैंने बोला थर्टीन Tribes और नॉन Tribes भी है अलग अलग और सबका अपना लैंग्वेज है you know तो एक कॉमन लैंग्वेज भी बन गया haflong Hindi बात करने के लिए। तो आप बाज़ार में जाइए haflong Hindi और बाकी डिस्ट्रिक्ट में भी आपको वो इस्तेमाल करने वाला आपको देखने को मिलेगा, सुनने को मिलेगा। तो उसमें पॉजिटिव और नेगेटिव आपने जो बोला, पॉजिटिव ये हो गया कि सिंपल आदमी लोग इजीली कम्युनिकेट कर सकते हैं अभी। नेगेटिव क्या हो गया कि देखो यहाँ इस एरिया में पूरा dima hasao का रीजन में आदमी तो हज़ार साल पहले से रह रहे और डिमासा किंगडम तो हज़ार साल हज़ार साल पुराना है। तो तब भी लाइक धीरे धीरे अलग अलग Tribes के लोग आए बैठे, तो कम्युनिकेशन तो चल रहा था तब भी। तो उस टाइम तो haflong Hindi का उपयोग नहीं होता रहा, फिर भी कम्युनिकेशन चल रहा था। हाँ, अपना लैंग्वेज, खुद का लैंग्वेज में तो बात कर रहे थे हो गए, बट वो कम्युनिकेशन कैसा होता था, but of course nothing written में तो नहीं है, इसलिए हम लोग को मालूम नहीं होता। लेकिन dima hasao में अभी भी एक ज़िला है, एक एरिया है, शेमखोर बस्ती बोल के, शेमखोर बस्ती डिमासा बस्ती है। वहाँ अभी भी देखने को मिलेगा जहाँ डिमासा लोग रहते हैं, लेकिन वो लोग जेमी नागा में भाषा में आराम से बात कर सकते हैं। और कोई कोई उस एरिया के आसपास मतलब कम हो गया, लेकिन कोई कोई जेमी नागा आदमी लोग हैं जो डिमासा बात पूरा फ्लुएंटली कर सकते हैं। तो ये एक, लेकिन सैडली शायद ये रहेगा ना नहीं, मुझे तो डाउट है, ये ख़त्म ही हो गया ऑलमोस्ट। लेकिन तब मालूम होता है कि haflong Hindi जैसा चीज़ जब नहीं था, पीपल आदमी मतलब इंटरचेंज एक दूसरे के भाषा सीखते थे, तो वो सैडली मतलब चला गया।
एक दूसरे की भाषाएं सीखना।
वो मुझे एक नेगेटिव पॉइंट देखने को मिलता है।